तीसरे वनडे के लिए भारत की प्लेइंग इलेवन पक्की। ग़ुस्साए गौतम गंभीर ने किया दो खिलाड़ियों को टीम से बाहर। इन दो तूफानी खिलाड़ी की अचानक हुई टीम में वापसी। भारतीय क्रिकेट टीम हाल के वर्षों में अपने सबसे महत्वपूर्ण द्विपक्षीय एक दिवसीय मैचों में से एक खेलेगी, जब वे बुधवार को चल रही श्रृंखला के तीसरे और अंतिम मैच में श्रीलंका के खिलाफ मैदान पर उतरेंगे, क्योंकि उनका लक्ष्य यह सुनिश्चित करना है कि वे श्रृंखला हार न जाएं। पहले वनडे में नाटकीय टाई के बाद मैन इन ब्लू ने रविवार को दूसरा गेम 32 रनों से गंवा दिया और श्रृंखला में एक जीरो से पिछड़ गए। इस परिणाम का यह भी अर्थ है कि वे श्रृंखला नहीं जीत सकते। यह 27 वर्षों में पहली बार है जब भारत श्रीलंका के खिलाफ द्विपक्षीय एक दिवसीय श्रृंखला जीतने में विफल रही है। अगर आखिरी मैच भारत हार जाती है तो टीम के नाम शर्मनाक रिकॉर्ड दर्ज हो जाएगा। ऐसे में टीम अपनी परफेक्ट प्लेइंग इलेवन खिलाना चाहेगी। भारत श्रृंखला को बराबर करने और एक-एक की बराबरी के साथ घर लौटने के लिए प्लेइंग इलेवन में बड़े बदलाव करने के लिए तैयार होगा। दोनों खेलों में खराब प्रदर्शन के बाद बल्लेबाजी विभाग में ज्यादा चेंज देखने को मिल सकता है। ऋषभ पंत की वापसी तय है, क्योंकि टीम सीरीज के पहले दो मैचों में वॉशिंगटन सुंदर और शिवम दुबे को चौथे नंबर पर प्रमोट करने के बाद मध्य क्रम में एक बाएं हाथ के विकल्प को जोड़ना चाहती है। पंत की मौजूदगी यह सुनिश्चित करेगी कि दो बार के विश्व चैंपियन के पास मध्य क्रम में अस्थायी विकल्प के बजाय एक विशेषज्ञ बाएं हाथ का बल्लेबाज हो। पंत के आने से हालांकि केएल राहुल या फिर श्रेयस अय्यर टीम से बाहर हो सकते हैं। हले गेम में उन्हें आठवें और दूसरे में चौथे नंबर पर खिलाने के बाद रोहित और गौतम गंभीर को इस प्रारूप में शिवम दुबे के लिए आदर्श बल्लेबाजी स्थान ढूंढना मुश्किल हो रहा है। रियान पराग खाली नंबर छह की भूमिका के लिए अधिक स्वाभाविक खिलाड़ी के रूप में अपनी शुरुआत करने के लिए तैयार हैं और साथ ही भारत को पिचों पर स्पिन गेंदबाजी का एक अतिरिक्त विकल्प भी देंगे। ऐसे में उन्हें दुबे की जगह शामिल किया जा सकता है। श्रीलंका के खिलाफ तीसरे वनडे में भारत की संभावित प्लेइंग इलेवन: शुभमन गिल उपकप्तान, रोहित शर्मा कप्तान, Virat Kohli, Rishabh Pant wicketkeeper, Shreyas Iyer, Riyan Parag, Washington Sundar, Axar Patel, Kuldeep Yadav, Arshdeep Singh, Mohammed Siraj.